नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the Khabardar news. Madhya Pradesh विधानसभा चुनावों की सुगबुगाहट धीरे धीरे राजनीतिक गलियारों में आने लगी है और इसी सुगबुगाहट में कई सारे नेता हैं, कई सारे प्रत्याशी हैं जो संभावित हैं, वो अपने क्षेत्र में लगातार सक्रिय हो रहे हैं। प्रदेश में देश के केंद्रीय नेताओं की भी सक्रियता बढ़ी है। बीते दिनों कई बार हर क्षेत्र में शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश शासन के, इसके साथ साथ कई केंद्रीय मंत्री भी आते जाते रहे हैं। हम यहाँ पर पहुँचे हैं सिरमौर विधानसभा क्षेत्र और सिरमौर विधानसभा क्षेत्र में आम आदमी पार्टी की सक्रिय कार्यकर्ता और जैसी उम्मीद जताई जा रही है आगामी विधानसभा चुनावों में संभावित उम्मीदवार सरिता पाण्डेय जी हमारे साथ हैं। सरिता पाण्डेय जी मध्य प्रदेश के पूर्व खाद्य आपूर्ति मंत्री की पुत्रवधू हैं और राजनीति में एक सक्रिय परिवार से आती हैं। इसके साथ ही साथ rewa राजनीति के युग पुरुष कहे जाने वाले यमुना प्रसाद शास्त्री जी से भी इनके पारिवारिक जुड़ाव रहे हैं और उन्हीं की विचारधारा को आगे बढ़ाने का प्रयास इनके द्वारा किया जा रहा है। तो सबसे पहले तो सरिता जी, मैं स्वागत करता हूं आपका द khabardar news पर और शुरुआत आपकी राजनीतिक पृष्ठभूमि से ही हम करेंगे। आपके ससुर जी यहाँ मध्य प्रदेश शासन में खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री रहे हैं, तो क्या अनुभव रहे हैं, क्या उनके विचार रहे हैं, उनके बारे में थोड़ा सा जानना चाहेंगे।
अ, सबसे पहले तो वो एक कर्मयोगी राजनेता थे, ईमानदारी और सिद्धांत के आधार पर वो कार्य क्षेत्र में आगे आए। उनसे मुझे यही अनुभव प्राप्त हुआ है कि अगर आप ईमानदारी और सिद्धांत के आधार पर आगे की ओर बढ़ते हैं तो काफ़ी हद तक आगे बढ़ जाते हैं। और जैसा कि आजकल की राजनीति हो गई है कि राजनीति एक पैसा कमाने का जरिया बन गया है, तो जो चीज़ कमाया जाता है उसका एक अंत होता है कि माने आपने पैसा कमा लिया है तो कभी ना कभी उसका अंत हो जाएगा। लेकिन यदि आपने ईमानदारी से अपना नाम कमा लिया है तो वो कभी भी ख़त्म नहीं होता, वो लोगों के हृदय में एक अमिट छाप छोड़ देता है। तो मेरे ससुर जी ने भी यही किया कि जब वो राजनीति में आए, जन सेवा उनका प्रमुख लक्ष्य था। एक एक की समस्याओं को सुनना, समझना और उसको दूर करना उनका प्रमुख उद्देश्य था। मुझे भी उनसे यही अनुभव प्राप्त हुआ है कि अगर मैं राजनीतिक क्षेत्र में आगे बढ़ती हूँ तो मैं उसे विधानसभा क्षेत्र नहीं मानती हूँ, लोगों के लिए वो होगा विधानसभा क्षेत्र, लेकिन मैं सिरमौर को अपना घर, अपना परिवार मानती हूँ। वहाँ के लोगों को मैं अपना पारिवारिक सदस्य मानती हूँ।
यमुना प्रसाद शास्त्री जी भारतीय राजनीति के एक महान पुरोधा रहे हैं और ना सिर्फ rewa, ना सिर्फ सिरमौर जो उनकी कर्म क्षेत्र रही है, विधानसभा क्षेत्र रहा, फिर वो सांसदी लड़े यहाँ से, तो ना सिर्फ rewa बल्कि उनकी संपूर्ण राष्ट्र में जो है एक महत्वपूर्ण पहचान रही है। क्षेत्र के विकास के लिए वो प्रधानमंत्री कार्यालय के सामने कभी धरने पे बैठ जाया करते थे या फिर जो है कभी विधानसभा में बड़ी ज़ोर से जो है क्षेत्र की समस्याओं को उठाया करते थे। और उन्हीं से, उन्हीं के शिष्य के तौर पर आपके ससुर जी जाने जाते रहे हैं, उन्हीं के द्वारा जो तो उन्होंने राजनीति सीखी। तो यमुना प्रसाद शास्त्री के बारे में आपके ससुर जी अगर आपसे कभी रूबरू हुए हों, उनके बारे में कुछ बताया करते रहे हों, कुछ ऐसे अनुभव रहे हों, या फिर जो शास्त्री जी के बारे में आप मानती हैं तो उस बारे में कुछ जानना चाहें।
सबसे पहले तो मैं पूज्य चाचा जी को सादर नमन करती हूँ और 20 जून को उनका जन्म हुआ था और ये राजनी ये जो तारीख है वो आपको इन अंग्रेजी कैलेंडरों में भले ना मिले, लेकिन ये सभी के हृदय रूपी पंचांग में ये तिथि अंकित है कि 20 जून को एक ऐसे कर्मयोगी का जन्म हुआ था जिसने अपना पूरा जीवन ही सेवा में समर्पित कर दिया। श्री यमुना प्रसाद शास्त्री चाचा जी जो थे तो वो मेरे ससुर जी को अपने छोटे भाई की तरह मानते थे और हमेशा छोटे भाई की तरह ही ए, मतलब उनको सिखाया करते थे, स्नेह देते थे, कैसे अपने को आगे जनसेवा में बढ़ना है, ये चीज़ें करते थे। वो नेत्रहीन थे, लोग उनके बारे में अच्छी बातें भी करते थे, बुरी बातें भी करते थे, लेकिन मेरे जैसे और बहुत से लोगों का ये मानना है और मेरा तो खुद का मानना है ही कि जैसी राजनैतिक दृष्टि, दिव्य दृष्टि कहना चाहूँगी कि जैसी राजनैतिक दिव्य दृष्टि जो है श्री यमुना प्रसाद शास्त्री चाचा जी की थी, उसी प्रकार की दिव्य दृष्टि आज के राजनेताओं को अगर मिल जाए तो जो है तो राजनीति उच्च शिखर पर चला जाए। और जो हम कहते हैं ना कि हम अपने देश को विश्व गुरु बनाएंगे, तो हमारा देश जो है तो विश्व गुरु बनने की राह पे आगे की ओर बढ़ जाए। अगर श्री सीता प्रसाद जी शर्मा पूज्य ससुर जी और आदरणीय चाचा जी जैसी।